नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग BASIC SCIENCE & ENGINEERING portion cover कर रहे थे, जो कि आपका ये technician grade one signal examination के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए इसके जो है आपके जो भी क्लास हमने करा दिए हैं तो उसका हमने अलग से प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, तो आप लोग जो है उन सबको डिटेल में देख सकते हो। लिंक जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। और इसके साथ में देखिए दोस्तों, हमने जो है एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है जो आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो इसमें देखिए जो आपका COMPUTER BASICS का पोर्शन है, GENERAL AWARENESS का है, और साथ में जो BASIC SCIENCE & ENGINEERING का है, तो इन तीनों के लिए जो हमने एक इक्विवेलेंट कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जिसमें कि आपको देखिए टॉपिक वाइज लेक्चर्स तो मिलेंगे ही इन सभी सब्जेक्ट के। इसके साथ में जो आपको सभी सब्जेक्ट के PDF भी आपको जो इसी के साथ में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग जो है इसमें इनरोल हो सकते हो। ये जो है आपको ऐप में अवेलेबल है, ऐप आप लोग डाउनलोड करना, SIRJEE CLASSES के नाम से है। ये जो है लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। नहीं तो आप लोग गूगल प्ले स्टोर में जाके भी आप लोग SIRJEE CLASSES app आप लोग फाइंड करोगे तो उससे जो है आप लोग भी इनरोल कर सकते हो। और ये जो है टू नाइन्टी नाइन में आपका अवेलेबल है। तो आप लोग देखिए एक डेडिकेटेड वे में जो है आप लोग इन तीनों सब्जेक्ट का अच्छे से आप लोग तैयारी आप लोग कर सकते हो एक जगह, और बिना कोई डिस्ट्रैक्शन के आपको कोई ऐड इसमें नहीं आएगा। और इसके साथ में देखिए अगर आप लोग अलग से PDF बाय करना चाहते हो तो हमने जो है BASIC SCIENCE & ENGINEERING part one का ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है। इसके साथ में देखिए जो सिलेबस है पार्ट वन में आपके, तो ये सब आपको इसके अंदर में आपको ये मिलेंगे। और बाकी देखिए जो पार्ट टू है वो भी आपको जल्द ही मिल जाएगा। इसके साथ में COMPUTER का जो PDF है ये भी हमने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है। इसके साथ में GENERAL AWARENESS का भी जो है और CURRENT AFFAIRS का सभी का PDF हमने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है। तो देखिए अब अगर आप लोग PDF से भी करना चाहते हो तो वैसे भी आप लोग कर सकते हो, नहीं तो आप लोग कोर्स में इनरोल होते हो तो आपको अलग से PDF बाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जो लोग भी डेडिकेटेड वे में एक ही जगह पे इन सभी सब्जेक्ट का अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग जो है कोर्स में इनरोल आप लोग हो सकते हो। वहाँ पे हमने जो है काफ़ी मिनिमम भी फी रखा हुआ है, बाकी आप लोग और जो कोर्स आपको प्रोवाइड कर रहे हैं तो उन सबसे हमने तो कम ही रखा हुआ है। अब भाई देखते हैं हम लोग addressing modes के बारे में। तो देखिए addressing modes आपका क्या होता है यहाँ पे, और इसके साथ में जो है कितने टाइप्स के addressing modes होते हैं यहाँ पे, तो वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए अगर MICROPROCESSOR के अंदर में बात किया जाए ना यहाँ पे, तो इसमें देखिए बहुत सारे फॉर्मेट्स होते हैं, जैसे कि ऑपरेंड्स को स्पेसिफाई हमको करना होता है यहाँ पे, तो उसके लिए तो ये देखिए इंडिकेट करता है यहाँ पर कि जैसे डेटा जो है ना आपका, तो उसको जो है किस तरीके से एक्सेस किया जा रहा है इंस्ट्रक्शंस के लिए। तो अगर देखा जाए addressing mode आपका यहाँ पे, तो इसको देखिए फाइव टाइप्स में जो है क्लासीफाई किया गया हुआ है, मतलब पांच टाइप के जो addressing modes होते हैं। तो इसमें से देखिए किस तरीके से आपका होता है यहाँ पे, एक आपका हो गया यहाँ पर आपका पहला है इमीडिएट addressing mode, दूसरा आपका डायरेक्ट addressing mode, तीसरा आपका इनडायरेक्ट addressing mode, चौथा आपका है रजिस्टर addressing mode और पांचवा आपका है इम्प्लिसिट या फिर जो इम्प्लाइड addressing mode है। तो ये तो आपको फाइव जो है addressing mode ये याद रखना है आपको यहाँ पे।
जो कि ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाता है कि कितने टाइप्स ऑफ addressing मोड होते हैं और इसका एग्जाम्पल तो कौन कौन से होते हैं, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आपसे दे सकता है कि which of the following is not an addressing mode of microprocessor. तो इसमें से देखिए तीन तो रहेगा आपका, जो कि इनमें से, और एक आपको कोई दूसरा दे देगा, तो आपको एटलीस्ट ये पाँचों याद रहना चाहिए, तभी तो आप लोग एलिमिनेट कर सकते हो ना। तो ये जो है आपको ध्यान में रखना होगा। और इसके बाद फिर आपका आता है इसका डिस्क्राइब करने के लिए भी रहेगा इसमें से, मतलब कि इमीडिएट addressing मोड इनमें से कौन कौन सा है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले हम देखेंगे एक एक करके सभी को। तो यहाँ पे पहले देखेंगे हम लोग इमीडिएट addressing मोड को देखेंगे कि ये क्या होता है और ये किस तरीके से जो है आपका रहेगा, पहचान आप कैसे करो कि इमीडिएट एड्रेसिंग का है। तो देखिए जो इमीडिएट addressing मोड जो होता है ना आपका, तो इसमें किस तरीके से जो है एड्रेसिंग होती है यहाँ पे, मतलब कि डेटा को हम लोग कैसे एक्सेस करेंगे हम लोग इंस्ट्रक्शंस के लिए। तो इमीडिएट के अंदर में इसमें क्या होगा ना यहाँ पे कि जो आपका डेटा जो रहेगा ना, तो वो जो इंस्ट्रक्शन में ही प्रेजेंट रहेगा, मतलब कि डेटा अगर आपका इंस्ट्रक्शन में ही प्रेजेंट रहेगा तो वो आपका कहलाएगा इमीडिएट एड्रेसिंग, मतलब कि उसको जो इमीडिएटली एड्रेसिंग कर दिया जाएगा। डेटा जो है आपका स्ट्रिक्टली जो डायरेक्टली स्टोर्ड आपका रहता है उसी के अंदर में ही। तो यहाँ पे जो है इमीडिएट addressing मोड आपका, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे कि जैसे आपका ऑपकोड और ऑपरेंड जो आपके होते हैं ना पे, तो इमीडिएट addressing मोड के अंदर में जो है आपका डेटा आपका इंस्ट्रक्शंस में ही जो है प्रेजेंट रहेगा। तो इसका देखिए ये तो डेफिनेशन हो गया यहाँ पे, लेकिन आपसे क्वेश्चन में पूछेगा, एग्जाम्पल दे देगा कि आपको पहचानना है कि ये इमीडिएट addressing मोड है कि नहीं, कौन सा है। तो इसका कमांड देखिए है कि दिया हुआ आपके एम वी आई सी और सिक्सटी सिक्स एच। अब देखिए यहाँ पे जो है इमीडिएट addressing मोड का एग्जांपल आपका दिया हुआ है। तो इसमें देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आपका क्या है, जो कि दिया गया है कि इसको जो है इसमें मूव कर दो, सिक्सटी सिक्स एच को जो है सी में मूव कर दो आपको यहाँ पे जो इमीडिएट डेटा है। तो एम वी आई इमीडिएट नाम ही इसका होता है कि मूव इमीडिएट डेटा। तो यहाँ पे देखिए एम वी आई जब भी आपको देखने को मिल जाए तो आप समझ जाओ कि वो जो है आपका इमीडिएट addressing मोड का ही है। तो इसको पहचानना काफ़ी सिंपल भी होता है। आपका एम वी आई लिखा हुआ रहेगा इसके अंदर में, आपका आई लिखा है, मतलब कि ये जो इमीडिएट डेटा का ही दिया हुआ है। तो यानी कि जो इमीडिएट डेटा जो प्रेजेंट है इसी में इंस्ट्रक्शंस में ही इसको मूव करके सी में लाना है। फिर नेक्स्ट देखिए अगला आपका यहाँ पर है डायरेक्ट addressing मोड है। तो देखिए डायरेक्ट addressing मोड क्या होता है आपका यहाँ पे, हम लोग इसको देखेंगे यहाँ पे। तो देखिए इस केस में क्या होगा यहाँ पे कि जो आपका डेटा है, तो डेटा का जो एड्रेस रहेगा ना आपका, तो वो जो है आपका इंस्ट्रक्शंस में ही प्रेजेंट रहेगा। तो ये होता है आपका डायरेक्ट addressing मोड का, मतलब कि इसमें जो डेटा का एड्रेस है तो वो इंस्ट्रक्शंस में ही प्रेजेंट है, तो इसलिए हमने इसको बोल दिया कि डायरेक्ट एड्रेस, मतलब कि इसमें एड्रेस खोजने के लिए आपको कहीं और नहीं जाना है, उसका जो एड्रेस का डेटा जो है आपका इंस्ट्रक्शंस में ही मिल जाएगा आपको। तो इसका देखिए कमांड कैसे रहेगा, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है एल डी ए, और इसके बाद यहाँ पे दे दिया है आपका नाइन थाउजेंड एच आपका करके दिया हुआ है आपका यहाँ पर ये, और फिर एक और आपका दिया हुआ है एस टी ए एड्रेस। तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर में जैसे दिया हुआ है ना आपका यहाँ पर ये, तो इस केस में देखोगे आप लोग जैसे कि ये नाइन थाउजेंड एच आपका दिया हुआ है, तो ये जो है डेटा का एड्रेस ये आपका एक्चुअली दिया हुआ है, जो कि बोल रहा है कि इसको जो है लोड कर दो एक्यूमुलेटर के अंदर में। तो लोड एक्यूमुलेटर यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे डेटा आपका है जिसका एड्रेस जो है आपका नाइन थाउजेंड एच आपका दिया हुआ है, ऑलरेडी यहाँ पे एड्रेस खुद ही दे दिया हुआ है। तो हेक्साडेसिमल नंबर से जब भी आपका रहता है तो वो एड्रेस ही एक्चुअली होता है। तो इसको भी देखिए पहचानना काफ़ी सिंपल आपका होता है। यहाँ पे इसने जो है एड्रेस ऑलरेडी दे दिया है आपका यहाँ पर डेटा का नाइन थाउजेंड एच आपका दिया हुआ है करके। तो इसमें यही चीज़ बोल रहा है आपका यहाँ पर ये, जैसे कि रजिस्टर ए है आपका, आप रीड करो इसको, मतलब कि यहाँ पे देखो नाइन थाउजेंड एच में एड्रेस में आपका क्या फोर्टी फोर है, तो इस फोर्टी फोर को जो है आप इस ए जो रजिस्टर है इसको यहाँ पे जो है आपको आपके लोड कर दो, तो ये उसमें आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ना, इसमें एड्रेस भी दिया हुआ है नाइन थाउजेंड एच पे जिसमें कि फोर्टी फोर प्रेजेंट है। तो ये जब भी आपको इस तरीके का मिले, दिखे कि एड्रेस डेटा का दिया हुआ है, तो आपका डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड के अंदर में आपका वो आ जाएगा। तो ये आप लोग जो है पहचानना है यहाँ पे। और एक आपका देखिए ये भी दिया हुआ है एस टी ए एड्रेस, तो यहाँ देखिए एड्रेस ऑलरेडी डेटा का दिया हुआ है। आपको यहाँ पे जो है नाइन थाउजेंड एट ना करके यहाँ एड्रेस मतलब कि डेटा का एड्रेस ही नाम से दिया हुआ है एक्चुअली में। तो कोई भी तरीके से रहे आपको जो है पहचानना है यहाँ पे। ये दो कमांड है इसके डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड के। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे दिया हुआ है अगला आपका इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। आपने पहले वाले में पढ़ा था डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, तो आपको जो यहाँ पे फ़र्क समझ में आ गया होगा कि डायरेक्ट में था आपका तो उसमें जो है आपका डेटा इंस्ट्रक्शन में इटसेल्फ प्रेजेंट था, लेकिन इनडायरेक्ट है तो इसमें क्या होगा यहाँ पे कि जैसे कि डेटा का जो एड्रेस है ना आपका यहाँ पे, यहाँ पे आपका जैसे यहाँ पे दिया था कि एड्रेस डेटा का प्रेजेंट था इंस्ट्रक्शंस में ही, लेकिन इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड में आपका क्या था यहाँ पर आपका कि इस केस में जो है जो आपका रहेगा एड्रेस जो रहेगा डेटा का, तो वो जो है आपका कोई अनदर रजिस्टर पेयर में आपका जो है वो होगा, डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस में नहीं होंगे। तो ये दोनों डिफरेंस आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ पे। तो इसके एग्जांपल देखो, इससे आपको क्लियरिटी होगा यहाँ पे। जैसे कि दिया हुआ है आपका यहाँ पर कि एल डी ए एक्स और बी यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। तो इस केस में यहाँ पे जैसे कि देखिए एक्स जो दिया हुआ है ना, ये डिनोट करता है आपका यहाँ पर कि ये जो है आपका एक इंस्ट्रक्शंस है जो इंडिकेट कर रहा है कि जैसे ऑपरेशन जो परफॉर्म हो रही है ना आपका, तो वो एक रजिस्टर पेयर पे आपका ये हो रहा है। तो यहाँ पे रजिस्टर पेयर एक्स को डिनोट करता है, तो इस पर आप कंफ्यूज आप लोग नहीं होना। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा है यहाँ पर कि जैसे बी में जो है यहाँ पे जो एक रजिस्टर है आपका यहाँ पर, तो उसका जो भी होगा यहाँ पे जो रजिस्टर पेयर का जो भी एड्रेस है, तो उसको आपको जो है यहाँ पे क्या करना है, उसका एड्रेस को देख के जो है यहाँ पे करना है, लोड करनी है। एक्चुअली में यहाँ पे इस तरीके से दिया हुआ है, डायरेक्टली एड्रेस यहाँ पे देखिए नहीं दिया हुआ है।
यहाँ पे रजिस्टर पेयर आपका दिया हुआ है बी और सी। सपोज हमने ले लिया कि रजिस्टर पेयर बी और सी है, जिसमें कि यहाँ पे बी में ये लोड है और इसमें ये लोड है आपका, जो कि इसका एड्रेस यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से हो सकता है, डायरेक्टली यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, लेकिन इसमें डायरेक्टली आपका दिया हुआ था एड्रेस, यहाँ पे नहीं दिया हुआ है आपका, तो इसका मतलब है कि इनडायरेक्ट addressing मोड का आपका ये हो जाएगा। और इसी को जो है अक्यूमुलेटर में स्टोर कर देना है, जो कि यहाँ पे मान लीजिए कि बी और सी डिनोट कर रहा है कि ये एड्रेस को इसमें कितना 77 है और यही 77 को जो है लोड करना है इस एक्यूमुलेटर के अंदर में। अगला देखिए यहाँ पर है, वो है आपका रजिस्टर addressing मोड। तो देखिए रजिस्टर addressing मोड कहने का मतलब यहाँ पर ये हो गया आपका यहाँ पर कि इसके अंदर में क्या होगा यहाँ पे कि जो डेटा आपका होगा ना, तो वो जो है आपका सिंपली ट्रांसफ़र हो रहा है बिटवीन रजिस्टर्स के बीच में। रजिस्टर के बीच में अगर डेटा का ट्रांसफ़र आपका होगा तो वो आपका सिंपली कहला जाएगा that is register addressing mode. इसका कमांड देखिए किस तरीके से होगा, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है मूव ए बी, मतलब कि बी का जो कंटेंट है, मतलब बी रजिस्टर का जो कंटेंट है वो ए रजिस्टर कंटेंट में जो है आप मूव कर दो। तो यहाँ पे रजिस्टर के बीच में डेटा का ट्रांसफ़र हो रही है, तो इसको बोलते हैं हम लोग रजिस्टर addressing मोड। तो सिंपली इसमें जो है आपका ये चीज़ दिया रहेगा मूव ए टू बी, मतलब मूव ए कॉमा बी। तो इसको जो है आपको देखना होगा यहाँ पे इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा आपका, तो आपका रजिस्टर addressing मोड हो जाएगा। अगला देखिए आपका यहाँ पर है इम्प्लिसिट addressing मोड है आपका यहाँ पे। तो देखिए इम्प्लिसिट addressing मोड किसको बोलते हैं हम लोग यहाँ पे इस केस में, कि इसमें देखिए कोई भी जो ऑपरेंड है या फिर डेटा जो है आपका, तो वो जो है इंस्ट्रक्शंस में आपका प्रेजेंट नहीं रहेगा। और इसके साथ में जो है कुछ काइंड ऑफ जो ऑपरेशन जो रहते हैं आपका यहाँ पर ये, तो ये जो है इंस्ट्रक्शंस के द्वारा आपका ये परफॉर्म होगा आपका यहाँ पर। मतलब कहने का ये हो गया कि कोई ऑपरेंड या डेटा आपका इंस्ट्रक्शन प्रेजेंट तो नहीं होंगे आपका यहाँ पे, लेकिन जो है कुछ टाइप के जो ऑपरेशन है वो परफॉर्म जरूर होगा इंस्ट्रक्शंस के द्वारा। और ऑपरेशन जो होगा ना आपका यहाँ पे, तो वो जो है आपका एक सिंगल रजिस्टर में भी आपका हो सकता है। तो इसको बोलेंगे हम लोग इम्प्लिसिट addressing मोड। तो सिंपल सा इसका डेफिनेशन है कि ऑपरेंड डेटा प्रेजेंट नहीं रहेगा इंस्ट्रक्शंस में, लेकिन कुछ ऑपरेशंस तो करेगा। तो इसका देखिए किस तरह से पहचानोगे कि ये इम्प्लिसिट addressing मोड का है। तो यहाँ देखिए सिंपली इस तरीके से रहेगा कि सी एम एन यानी कि कम्प्लीमेंट एक्यूमुलेटर, मतलब एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है सिंपली आप उसको जो है कम्प्लीमेंट कर दो। तो आप देख रहे हो ना कि यहाँ पे जो कोई ऑपरेंड या फिर डेटा जो आपका इंस्ट्रक्शंस में प्रेजेंट नहीं है, लेकिन ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए बोल रहा है कि आप सिंपली जो है कम्प्लीमेंट कर दो एक्यूमुलेटर का। यहाँ पे कोई डेटा या फिर कोई ऑपरेंड तो आपका है नहीं, सिंपली बोला है बस कम्प्लीमेंट कर दो उसको, बिना यहाँ पे डेटा ऑपरेंड दिए हुए सिंपली बोला है कम्प्लीमेंट कर दो, मतलब जो है उसी को करो यहाँ पे। तो इसको बोलेंगे हम लोग इम्प्लिसिट addressing मोड। तो I hope कि अब ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। बाकी इन सब में आप देख रहे होगे कि यहाँ पे कुछ डेटा बोल रहा है कि बी का एक में कर दो यहाँ पे, लेकिन इसमें बोल रहा है कि जिसमें है ए में ही उसी का ही जो है कम्प्लीमेंट कर दो। यहाँ पे कोई भी ऑपरेंड या डेटा आपका जो है नहीं बता रहा है, प्रेजेंट नहीं है। तो इस तरीके से जो है आपने addressing modes के बारे में देखा। अब देखिए क्वेश्चन आपका किस तरीके से पूछ सकता है एग्जामिनेशन में, वो हम लोग देखते हैं यहाँ पे। जैसे कि दिया हुआ है in eight zero eight five microprocessor system the direct addressing instruction is. तो देखिए हमने आपको बताया था कि डायरेक्ट addressing इंस्ट्रक्शन जो आपका होता है ना, तो डायरेक्ट addressing इंस्ट्रक्शन आपका क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए हमने आपको बताया था डायरेक्ट addressing मोड में आपका क्या होता है इसके, इसके अंदर में कि जो डेटा का एड्रेस है आपका तो वह इंस्ट्रक्शंस में ही आपका प्रेजेंट रहेगा। तो यहाँ पे जैसे नाइन थाउजेंड एच है और इसका देखिए एड्रेस एक्चुअली में दिया हुआ है आपका यहाँ पर, और, और ये जो है बोल रहा है कि इसी को जो है मूव करना है आपको रजिस्टर ए में। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको आइडेंटिफाई करना होगा। तो देखिए अगर हमको डायरेक्ट addressing मोड का अगर पहचानना होगा ना, तो आप यहाँ पे देखो एक एक करके सभी इंस्ट्रक्शंस को देखो। यहाँ पे क्या दिया हुआ है पहले वाले में, इसमें बोल रहा है कि मूव ए सी, मतलब कि ये जो बोल रहा है यहाँ पर कि जो क-, यहाँ पे आपका एक्चुअली में बोल रहा है ना, यहाँ पर आप अगर देखोगे यहाँ पे तो इस केस में बोल रहा है कि जो बी सी का कंटेंट है ए में मूव कर दो। तो यहाँ देखिए रजिस्टर पेयर में आपका डायरेक्टली हो रहा है यहाँ पे, तो ये क्या एक रजिस्टर addressing मोड है आपका, तो ये तो आपका होगा नहीं। अगला देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपका, यहाँ पर ये <clears throat> कि एम ओ भी बी और फिर दिया हुआ आपका जीरो ए एच आपका दिया हुआ है। तो देखिए ये जो आपका दिया हुआ है ना, तो ये जो है आपका एक इमीडिएट addressing मोड का आपका दिया हुआ है। इमीडिएट addressing मोड का आपका एग्जांपल ये दिया हुआ है। और इमीडिएट में आपने उसमें भी देखा था, आपने पहचानना भी आपने होगा इसके बारे में, इमीडिएट addressing मोड जहाँ पे ये होता क्या है पर आपका यहाँ पर ये। तो और बाकी देखिए दिया आपका अगला यहाँ पे एक और है आपका मूव सी टू एम। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा है आपका मूव सी को एम, मतलब मूव सी और एम दिया हुआ है आपका एक्चुअली यहाँ पे। तो ये जो है आपका इनडायरेक्ट addressing मोड का आपका एक्चुअली है ये। और वहीं पे अगर देखा जाए अगला आपका दिया हुआ है यहाँ पर आपका जो है एस टी ए एड्रेस। तो देखिए एस टी ए एड्रेस ये तो आपका दिया हुआ है सिंपली का एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है और इसी का जो एड्रेस पे जो लोकेशन है उसको एक्यूमुलेटर ए में जो है स्टोर कर दो आपके। तो यहाँ पे कमांड आपका डायरेक्टली दिया हुआ है, तो डी आपका राइट आंसर इसका होगा डायरेक्ट addressing मोड का। तो बाकी देखिए यहाँ पे जो भी आपके हैं सारे वो जो है आपका ये जो दिया था आपका ये जो है इनडायरेक्ट addressing मोड का है। और बाकी देखिए ये जो पोर्शन दिया था आपका ये जो है आपका इमीडिएट addressing मोड का, रजिस्टर addressing मोड का है। तो ये सब आपको ऑलरेडी हमने बताया हुआ है यहाँ पे, एक बार आप लोग और देख लेना, क्लियरिटी अगर नहीं हुआ होगा तो आप लोग उसको देख के भी जो है इसको ईजिली कर सकते हो। और एक बार आप लोग जो है इसको और देखना दो, एक दो बार तो आपका क्लियरिटी हो जाएगा यहाँ पे। देखिए इसको समझने के लिए आप समझ भी सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आपका दिया था ना इसका मूव बी जीरो एच, तो ये इमीडिएट कैसे हुआ, यहाँ देखिए डेटा आपका दिया हुआ है जीरो है, तो इसका जो डेटा आपका है तो ये मतलब इंस्ट्रक्शंस में ही प्रेजेंट है आपका, इसी को बोल रहा है कि इसको जो आपको मूव करनी है।
और किसमें, तो बी में करनी है मूव आपको। तो ये तो आपका इमीडिएट का हो गया आपका, और ये तो आपका जैसे मूव ए सी को ए में मूव करना है तो रजिस्टर के पेयर के बीच में बोल रहा है, इसमें ना तो कोई डेटा है ना तो कोई एड्रेस भी दिया हुआ है, तो ईजिली आप लोग आइडेंटिफाई भी इसको आप लोग कर सकते हो यहाँ पे। तो I hope कि अब ये चीज़ आपको क्लियरिटी हो गया होगा यहाँ पर आपको। बाकी सब आपको देखिए समझने पे ये सब आपका हो जाएगा क्लियरिटी। इसमें देखिए डायरेक्टली हमने आपको दिया था कि एड्रेस दिया हुआ तो ये स्टोर करने का एस टी ए एड्रेस दिए तो आपका ये डायरेक्ट आपका हो जाएगा। अगला देखिए दिया हुआ है कि net zero eight five microprocessor which mode of addressing does the instruction C M P M use. अब देखिए बोल रहा है ना यहाँ पे कि जैसे MICROPROCESSOR जब जो होता है आपका इसके अंदर में, तो कौन सा मोड ऑफ एड्रेसिंग होता है कि जिसमें कि इंस्ट्रक्शन हम लोग देते हैं सी एम पी एम का। तो देखिए पहले तो आपको ये इंस्ट्रक्शन समझना होगा। इसका देखिए आपका होता है इंस्ट्रक्शन कंपेयर एम, यानी कि कंपेयर करो आप मेमोरी का। तो ये देखिए कौन सा आपका हो जाएगा, तो ये जो है आपका इनडायरेक्ट addressing मोड का आपका ये हो जाएगा एक्चुअली में। और इनडायरेक्ट addressing मोड क्या होती है इसके बारे में आपने यहाँ पे देखा भी होगा, यहाँ पर इनडायरेक्ट addressing मोड का। तो इनडायरेक्ट में आपका ये होता है यहाँ पर इसके अंदर में कि जो एड्रेस होती है डेटा का, तो वो जो है आपका दूसरे रजिस्टर पेयर में आपका स्टोर रहती है और डायरेक्टली उसमें नहीं रहेगा आपका यहाँ पे। तो इसमें जैसे कि अगर देखा जाए आपका यहाँ पर ये, तो ये बोल रहा है आपका यहाँ पर एक्चुअली में क्या कह रहा है यहाँ पर कि जैसे कि आपको कंपेयर करना है मेमोरी का, तो यहाँ पे मेमोरी का बोल रहा है, नहीं कि सिंपली उसी का बोल रहा है। आप अगर ये सिर्फ रहता ना कंपेयर करो और कोई एक दे देता तो उस केस में हम लोग बोल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है आपका ये इनडायरेक्ट addressing मोड को बोल रहा है, तो क्या होगा इसका थ्री हो जाएगा आपका। और देखिए यहाँ पे जो सी एम पी एम जो है ना आपका, तो ये जो है आपका एक, एक बाइट का इंस्ट्रक्शन आपका ये होता है यहाँ पे, जो कि ये कंपेयर करता है डेटा बाइट्स जो रजिस्टर में या फिर जो है मेमोरी में रहता है आपका, वो किससे एक्युमुलेटर का जो कंटेंट है उसके साथ कंपैरिजन करने के लिए बोलता है कि जो रजिस्टर का कंटेंट या फिर मेमोरी का जो कंटेंट है उसको आप कंपेयर करो एक्युमुलेटर के साथ में। तो ये आपका होता है यहाँ पर एक्चुअली कि जो आपका होता है तो ये इनडायरेक्ट addressing मोड में होती है कि जो कि दूसरे रजिस्टर में आपका प्रेजेंट होता है डेटा का एड्रेस। तो यहाँ पे थ्री जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको देखिए इस पर प्रैक्टिस करने होंगे, हमने यहाँ पे देखिए बता तो दिया है, बाकी आप लोग क्वेश्चंस और आप लोग करोगे तो इस पर आपको ज़्यादा कमांड आ जाएगा। तो हम लोग देखिए इसी तरीके से जो है कंटिन्यू रखेंगे क्लास को।